अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, welcome to my channel. उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। तो चलें आज हम लोग स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर वन क्लास नाइन्थ का। तो चलें आप लोग अपनी मैथ्स की जो बुक्स हैं वो ओपन कर लें। तो सबसे पहला चैप्टर जो है वो हमारे पास है matrices के बारे में। तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि matrices जो हैं वो हमारे पास हम लोग कहते किनको हैं, ठीक है। matrices जो है वो बेसिकली एक हमारे पास एरे होता है, ठीक है। लाइक जिस तरह ये आपको एक स्क्वायर ब्रैकेट टाइप जो है वो दोनों तरफ से नज़र आ रही है, पूरी क्लोज नहीं है लेकिन साइड्स पे अगर आप देखें तो स्क्वायर ब्रैकेट्स हैं। इसके अंदर जब भी हम लोग कोई एंट्रीज़ को बंद कर देते हैं, लाइक जिस तरह से ये ज़ीरो वन थ्री फोर लिखी हुई है, ठीक है, तो इनको हम लोग क्या कहते हैं, जब एंट्रीज एक स्क्वायर दो ब्रैकेट्स के अंदर जब हम इनको बंद कर देते हैं तो उस चीज़ को मैट्रिक्स का नाम दिया जाता है। इसके अलावा डिफरेंट कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं आगे हमारे पास, डिफरेंट टाइप्स हैं matrices की, तो उनको देखते हैं। सबसे पहले नंबर पर इन्होंने लिखा हुआ है rows and column of a matrix. जब हम मैट्रिक्स को बना लेते हैं लाइक इस फॉर्म के अंदर, ठीक है, तो उसके बाद हमारे पास क्या चीज़ होती है कि उसके अंदर रोज़ भी होती हैं और उसके अंदर कॉलम्स भी मौजूद होते हैं। अब आपको यहाँ पर हॉरिजॉन्टल भी नज़र आ रहे होंगे अगर हम देखें, ठीक है, इस तरह थ्री और फोर को मैं अगर इस तरह से देखूँ तो ये हॉरिजॉन्टल है और अगर मैं ज़ीरो और थ्री को देखूँ तो ये हमारे पास वर्टिकल लाइन है, ठीक है। तो जो हॉरिजॉन्टल के अंदर नंबर लिखे हुए हैं ना, फॉर एग्जाम्पल ये थ्री और फोर, ठीक है, तो जो थ्री और फोर है ये हॉरिजॉन्टल में है, इनको हम लोग कहते हैं रोज़, ठीक है। और जो हमारे पास वर्टिकली होंगे, लाइक जिस तरह से ये वन एंड फोर है, तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, वर्टिकल जो आपके पास एंट्रीज लिखी हुई होंगी इन्हें कॉलम का नाम दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद हमें हमारे पास order of a matrix. Order of matrix को किस तरीके से निकाला जाता है, कोई भी मैट्रिक्स जो आपको गिवन होता है, ठीक है, जैसे यहाँ पर है one two three one zero two, तो सबसे पहले आपने रोज़ की जो तादाद है उसको लिखना है, उसके बाद आपने उसको मल्टीप्लाई करवाना है कॉलम के साथ, ठीक। आप मल्टीप्लाई का सिंबल भी शो कर सकते हैं और इस तरह यहाँ पे जिस तरह शो इन्होंने लिखा हुआ है बाय, आप टू मल्टीप्लाइड बाय थ्री लिखेंगे तब भी आपका आंसर करेक्ट है। इसके अलावा अगर आप टू बाय थ्री लिखेंगे तो तब भी आंसर करेक्ट है, क्योंकि देखें इसके अंदर दो रोज़ है हमारे पास, एक वन ज़ीरो टू की और एक वन टू थ्री की, और कॉलम कितने हैं, वन वन का एक कॉलम है, टू ज़ीरो का एक कॉलम है और थ्री टू का एक कॉलम है हमारे पास, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको ये तीनों चीज़ें जो है वो matrices के बारे में क्लियर होंगी। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है वो हम लोग टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स को डिस्कस करेंगे। तो इंशाल्लाह मिलते हैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।